हेलो चिल्रन, वेलकम टो दिख्छान साडुटे, आप जोती एंड तुडे आवर सब्जेक्ट लर्न तो राइट कर्सिव लेटर, टॉपिक हमारा कर्सिव लेटर कैपिटल सी एंड स्मॉल सी, आज हम लोग कैपिटल सी एंड स्मॉल सी को कर्सिव राइटिंग में किस टाइप से, किस तरह से लिखा जाता है, कितने लाइन्स में लिखी जाती है, यह आज हम लोग सीखेंगे ओके, तो यह हमारा चैप्टर फोर, तो स्टार्ट करते हैं, लर्न टू राइट कर्सिव लेटर सी, यह हमारा जो, यह हम देख रहे हैं, यही हमारे कर्सिव लेटर सी है तो, नॉर्मली हम लोग, कैपिटल सी जो होता है, वो इस टाइप से लिखते हैं, और स्माल सी, इस तरह से, है ना, इस तरह से लिखते हैं, तो थोड़ा सा चैज़ इन्स आ जाता है, कर्सिव लेटर में, हमें कुछ और लाइन्स ड्रॉ करनी पड़ती हैं, जिससे, लेटर से उसे मिलाया जा सके, इस वज़ा से, ये थोड़ा सा हमें चेंज लग रहा है, ज्यादा चेंज नहीं है, ठीक है, तो कितना चेंज करना पड़ेगा, राइटिंग, कहां से स्टार्ट करनी पड़ेगी, इस टाइप से सी लिख करके, लाइन लिकालनी हैं, कि कैसे क करनी है, ये भी आज हम जानेंगे, तो यहां हम लोग क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट, यहां हम देख रहे हैं, capital C and sorry capital C first we write cursive letter capital C capital C है और हमें यहां इसे write करना है तो track the letter on these dots line यहां dots line में हम लोग क्या करेंगे इसे write करेंगे यह हमारा C है तो इसे dots पे हमें इसे write करना है capital C three line same जैसा हम लोग लिखते हैं उसी उतना ही line में हमें लिखना है capital C okay first we track the letters on these dots line okay इस type से बस एक line में ही यह complete हो जाता है ज्यादा difficult नहीं है यह इस type से complete हो जाता है यह हो गया हमारा capital C in dot lines अब हम लोग क्या करेंगे यहाँ हमें खुद से उसे write करना है in जो boxes में जो boxes में write the letters in these empty empty box तो यहाँ है हमारा है capital C अब यही इसी line में हमें आगे boxes में write करना है capital C first यहाँ से हम लोग start कर लेते हैं इस line को complete करते हैं then we write next line okay capital C capital C capital C इसके बाद हमारा यह last line है capital C इस टाइप से capital C को हम लोग write करते हैं in lines on cursive letters यहाँ भी हमें capital letter लिखना है track and write अब लोग इसे track करेंगे और फिर write करेंगे यह हमारा capital C C capital C capital C C for cat C for cap C for camel C for cup C letter C C C capital C capital C इस टाइप से line का हमें बस देखना है कितने line में कहां तक हमें इसे write करना है capital C capital C capital C okay इस टाइप से cursive letter में capital C write करना है now we write small letter okay cursive writing letter small C small C यहां हमें दिख रहा है और यहां पर C for हमें क्या दिख रहा है C for camel so small C जो होता है वो beach की जो two lines होती है उनमें इसे write करना है जैसे normally हमनों C को small C को two line में write करते हैं cursive letter में भी cursive writing में भी उसी type से हमें two line में ही उसे write करना है यहां पर हम देख रहा है small C इसे भी हमनों क्या करेंगे track करेंगे then we write small C C C next small C small C small c next अब हमें boxes में खुद से small c को write करना है यहां देखेंगे हम यह हो गया small c बहुत इसी है बस पीछे से एक line आएगी और इसे double cover करके इस type से निकालना है यहां से एक line then c small c small c small c यह c हमारा बहुत easy है और cursive letter में है तो बस एक पीछे से हमें इसे start करना है आगे से नहीं और इस type से जा करके वापस round आना है और c बना देना है ठीक है इस type से इसे write करना है ओके small c इसे यहां भी लिखते है small c small c यह इस type से हमें write करना है proper line and only to middle line बीच वाली दो line में हमें small c write करना है यहां भी हम लोग small c ही write करेंगे track and write small c same जैसा भी हम लोग लिखा है उसी type से हमें इसे track करना है और write करना है तो यहां से हमें start करेंगे small c in two letters से यहां से यह दोनों line का हमनों फर्स्ट पहले complete करते है small c यह हमारा small c जो two lines में two middle line में लिखी जाती है ओके यहां से हम start करते है यह small c small c ok अब इस साइड के letters को भी हम लोग इसी तरह से two lines में write करेंगे small c small c ok यह इस तरह से write करना है small c यह आप लोग भी इसी तरह से इसे write करेंगे first बहुत fast नहीं होगा slowly slowly हमें अपनी speed बढ़ाने होगी जब हम इसे perfect तरह से write करना आ जाएगा तब हम थोड़ा इसे past भी write कर सकते हैं बढ़ पहले हमें कितना होना चाहिए कि यह middle के two lines में write करना है और उतना ही बड़ा हम इसे write करें ज्यादा बड़ा नहीं क्योंकि small letter है और इसके जो size है वो यह middle letter middle lines जो two lines है उसी के अंदर होनी चाहिए यह हो गया हमारा small c complete ठीक है तो इस तरह से proper line में cursive letter writing में small c write करते हैं अब यहाँ हम देख रहे हैं track and write यहाँ भी हम लोग देख रहे हैं cursive letter में cursive writing में capital c and small c इसे हमें क्या करना है track and write करना है इसे देख करके इसके उपर हमें track करना है चलाना है देख करके और फिर यहाँ letters को लिखना है तो start करते है first capital capital c capital c capital c capital c capital c capital c next small c small c small c small c ठीक है इस तरह से capital letter and small letter write करेंगे अब यहाँ हम इसे एक बर खुद से write करते है capital c capital c capital c capital c capital c capital c next line capital c capital c capital c capital c and once again capital C. Next, small c, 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 small c. Next line, small c, small c, small c, small c, small c. Alphabet में third number पे आता है हमारा C, A, B, C. और ये capital letter है और ये small letter, cursive writing, okay? So, अब कुछ activities करते हैं, ठीक है? यहाँ हम देख रहे हैं, letter C. Letter C हमें देख रहे हैं. और इसे हम क्या करेंगे? Drag करते हैं, pink color, ठीक है? तो यह है letter C. ठीक है? Letter C. अब यहाँ पर letter C जो है, वो हमें देख रहा है. है ना? तो इन्हें क्या करेंगे? हम ट्रैक करेंगे letter C. Letter C. और letter C राइट करने के बाद हमें और भी बहुत कुछ है यहाँ पर, जो हम, हम सभी क्या करेंगे? सीखेंगे? ठीक है? कुल C. C for. अभी हम राइट कर रहे थे तो हम लोग बोल रहे थे ना? Letter C. C for cat, C for camel, C for cup. सीखेंगे? यहाँ भी बहुत सारी चीजे हैं, जो C for है. तो इसे भी हम लोग क्या करेंगे? थोड़ा रेट कर लेते हैं. C for carrot. C for carrot. Carrot means गाजर. गाजर खाते हो ना आप लोग. ठंडी में, गाजर. रेड रेड गाजर आती है, फिर ओरेंज में भी होती है, है ना? तो C for carrot. उसके बाद C for होता है, चेरी, C for cherry. चेरी भी एक फ्रूट है, C for cherry. उसके बाद आता है, C for candle. candle, candle, candle क्या होता है? मुमबती, candle, आपके बड़े में, आपके बड़े में, केक के उपर लगाते हैं, और फिर उसे जलाते हैं, तो वो क्या है? candle, आपके, जितने ही अर्स के आप होते हैं, उसके candle लगता है. हाँ, तो वो किस लेटर से स्टार्ट होता है? C for candle, और ये क्या है? What is this? candy, जो आप लोगों को बहुत पसंद है, और बहुत छोटी सी होती है, आप जब मन करता है, आप खाते हो, है ना? तो वो भी C लेटर से स्टार्ट होता है, C for candy. ओके, तो ये सारे, जितनी भी यहाँ पर हमें चीज़े दिख रही है, वो लेटर सी से स्टार्ट होता है, अब क्या करना है हमें? Circle the letter C. हम क्या करेंगे यहाँ? Circle बनाएंगे, किन्हें? Letter C को, तो letter C को हमें यहाँ क्या करना है? पहले find करना है, ढूनना है, और उसके उपर circle बनाना है. तो यहाँ B है, यहाँ C है, इसे हम circle बना देंगे. यहाँ X, H, C, इसे भी हम circle बना देंगे. उसके बाद है A, M, Q, G, O, C, letter C. यहाँ पर 1, 2, 3 है, letter C है, ठीक है? तो इस तरह से letter C को हम लोग पैचानेंगे, और circle उसके उपर बनाएंगे. Now, यहाँ हमे small letter, ठीक है, track and write the letter C in cursive writing. तो first अब लोग यहाँ पहले, क्या करेंगे, इसे write करते हैं. तो इन dots फेक बाद track कर लेते हैं. small c, small c, small c, small c, small c. यहाँ टू लाइंस है, उन्हें भी हम लोग फिल करते हैं. with small c, small c, small c, small c, small c. small c, small c, small c, complete. So, इस तरह से, small c, write करेंगे. अब हमें क्या करना है? Join the letter C to the correct pictures. यहाँ पर क्या है? letter c. और हमें क्या करना है? joint करना है. किन से? correct picture से. So, अभी हम लोगोंने letter c से. बहुत सारे pictures. यहाँ पर हम लोगोंने देखा था ना? carrot, फिर, candy, cherry, candle. वैसे ही, यहाँ भी कुछ pictures है, जो letter c से start होते हैं. तो यहाँ पर pictures जो दिख रहे हैं हमें, दिख रहे हैं ना? यहाँ 1, 2, 3, 4. 4 pictures दिख रहे हैं. तो जो letter c से start होगा, वहाँ हमें line बना देनी हैं. कि यह letter c से, जो भी चीज है, उसका name start होता है. तो हम लोग देख रहे हैं, first picture में हमें क्या देख रहे हैं? Camel. Camel, camel जो है, इसका जो name है, वो c से start होता है. तो हम लोग line joint कर देंगे, c for camel. उसके बाद वहाँ क्या है? Cap. C-A-P, cap. तो cap जो है, वो भी c letter से start होता है. Next, balloon. B for balloon. तो यह start नहीं होता है. Cupcake. Cupcake, जो letter c से start होता है. So, इसके भी joints, line draw कर देते हैं. So, camel, cap, and cupcake, जो letter c से, sorry, letter c से start होते है. नहीं होते हैं. draw, sorry, write, track the letter c. So, start करते हैं, letter c. Capital c, small c. Capital c, small c. Capital c, small c. Next, capital c, small c. Capital c, small c. Capital c, small c. Capital c, capital c, small c. Capital c, then, small c. अब एक एक बार, हम लोग यहां लिखते हैं. Capital c, small c. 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 Okay, यहां, c, c for क्या-क्या है यहां पर? उन्हें हम, read करेंगे, c for cake, c, a, k, e, cake, c for cake, c for camera, c, a, m, e, r, a, camera, c for cat, c, a, t, cat, c for candle, c, a, n, d, l, e, candle. Okay? So, c for cake, camera, cat, and candle. Circle all of the letter c. Letter c, यहां, जो हमें दिख रहा है, बहुत सारे letters है, तो हमें क्या करना है? Letter c को circle करना है. तो यहां पर first में ही मुझे letter c दिख रहा है. है ना? Letter c. A, c, c, d, a, n, b, o, c, z, i, b, s, d. Okay? Four, capital c, and small c, two capital and to small c. और यह हम लोगों ने क्या क्या? इसे circle किया. Now, track and color letter c. इसे हम लोगों क्या करेंगे? Track करेंगे इस पर और इसको color करेंगे. यहां white में है और black में है. इन्हें different colors से हम लोगों color करेंगे. First हम लोगों इसे orange color से color करते हैं. Okay? Orange color. तो track करना है. तो start कहां से करना है? यहां से. इस तरह से हम लोगों first outline करेंगे. Outline में भी जिस type से हमें लिखना है उसी type से हम लोगों इसे track करेंगे. और color करेंगे. Okay? यह हमारा capital C cursive writing. इस type से हम लोगों इसे color करेंगे. और इसे हम लोगों कर रहे है orange color. और C for colors भी होता है. है ना? C for color. यह अब यहां से यहां जा रहा है. इसे भी हम लोगों outline करेंगे first. यह outline हो गया? अब हम लोग इसे भी color करते हैं. Okay? यह हो गया. यह हमारा capital C colorful हो गया. रंग से यह orange color से orange color का हमारा capital C. Okay? Very nice. next. हम लोग small C को करेंगे green color. Okay? तो इसे भी track कहां से करना है? यहां से. Okay? इस तरह से जाएंगे और इसे और इसे वाफस यहां लाएंगे और इसे अच्छा से fill करते जाएंगे. यह हमारा capital sorry, small C है. Okay? यह हो गया. यहां से हम जाएंगे और इसे भी fill करते जाएंगे. यह हो गया हमारा small C. Okay? capital C and small C. So, learn to write cursive letters. आज हम लोगो ने capital C and small C complete कर लिया. मिलते हैं next video में. Bye-bye.